Hello friends, welcome to S H fashion world. आज की इस वीडियो में मैं आपके लिए बहुत ही ब्यूटीफुल सा डिज़ाइन लेकर के आई हूँ और इसको आप gents sweater के ऊपर अप्लाई कर सकते हो। देखने में बहुत ही प्रिटी है और बनाने में बहुत ही आसान है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं इसको बनाना। इसको बनाने के लिए आपने रखने हैं 11 के मल्टीपल में फंदे, प्लस आपको इसमें 6 एक्स्ट्रा फंदे डालने होंगे। 11 के मल्टीपल में फंदे डालने हैं, प्लस आपको उसमें 6 कर लेना है। जैसे कि मैंने यहाँ पर लगाए हैं 17 स्टिचेस, अब 11 और प्लस उसमें 6 करके 17 फंदे मैंने यहाँ पर डाले हैं। तो चलिए अब हम इसको बनाना स्टार्ट करते हैं। वीडियो पूरी देखिएगा तभी आपको डिजाइन अच्छे से समझ में आएगा। तो रो वन Right side से सीधे सीधी तरफ से पहली रो, ध्यान से देखिएगा क्या करेंगे। पहला फंदा सीधा उतारा, अब एक एज स्टिच रखा है तो उसको हमने सीधा उतार लिया, फिर धागा अपनी तरफ, अब चार फंदे उल्टे बनाएंगे, वन टू थ्री फोर। अब देखिए एक फंदा हमने slip किया, जो एज स्टिच था उसके बाद हमने चार फंदे उल्टे बनाए, धागा पीछे ले जाएंगे। अब देखिए एक फंदे को हम slip करेंगे, इस तरह से slip करेंगे, धागा अपनी तरफ लाएंगे, दो फंदे उल्टे बनाएंगे, वन और ये टू, दो फंदे हमने उल्टे बनाए। अब एक फंदे को देखिए इस तरह से सिलाई को डालेंगे और या धागे को घुमाएंगे। अब इसको पूरा नहीं बनाएंगे, इसको ऐसे ही उतार देंगे और दो फंदे फिर से उल्टे बनाएंगे, वन टू, धागा पीछे और एक फंदे को slip करेंगे। अब देखिए शुरू का जो एक एज स्टिच है उसको छोड़कर यहाँ से हम अपना रिपीट फिर से स्टार्ट करेंगे। यही ग्यारह फंदे हम पूरी रो में रिपीट करते जाएंगे। तो यही ग्यारह फंदे आपको इसी तरह से रिपीट करने हैं। चार फंदे आपको उल्टे बनाने हैं और सात फंदों में आपको इस तरह से डिजाइन डालना है। लास्ट में आपके पास देखिए चार फंदे बचेंगे, तो ये जो डिजाइन के हैं हमारे ये उल्टे पड़ेंगे चार फंदे, और धागा पीछे करके लास्ट के फंदे को हम सीधा बना लेंगे। तो ये हो गई रो वन Right side से। अब रो टू पर आ जाइए Wrong side से, दूसरी रो उल्टी तरफ से। तो इसमें देखिए क्या करेंगे, पहला फंदा तो हमने उल्टा उतार लिया। अब उसके बाद देखिए एक दो तीन चार पाँच छ सात। अब देखिए एक फंदा तो हमने उल्टा उतारा, उसके बाद सात फंदे हमने और उल्टे बनाए। अब यहां पर देखिए जो हमने yarn over किया था, यहां पर आपको दिख रहा है, उसको हम slip कर लेंगे, उसको इस तरह से slip कर लेंगे और नेक्स्ट को उल्टा बना लेंगे।
फिर उसके बाद फिर से देखिए ये हम पूरे इसी तरह से बनाते जाएंगे, बाकी सारे फंदे हमारे उल्टे ही बनेंगे। बट यहाँ पर देखिए आपको जो दिख रहा है, जो हमने yarn over किया था उसको ही हम slip करेंगे, बाकी फंदों को हम उल्टा ही बनाते जाएंगे। पूरी रो में हमने इसी तरह से ही कंप्लीट करना है, ये इसी तरह से आपको बनाना है। अब पूरे फंदे हमारे उल्टे बनेंगे। जहां पर आपका ये डिजाइन डला होगा आपको दिख जाएगा, तो जो yarn over किया था वो हम slip करेंगे, बाकी को हम सारा उल्टा ही बनाएंगे। इस तरह से लास्ट के फंदे को भी हमने उल्टा बना लिया। तो अब आ जाइए रो थर्ड पर, Right side से तीसरी रो सीधी तरफ से। तो इसमें देखिए क्या करेंगे, पहला फंदा को हमने सीधा उतार लिया, फिर ये जो चार फंदे हैं ये हर बार हमारे उल्टे ही बनेंगे। टू थ्री फोर, धागा पीछे। अब एक फंदा जो हम slip कर रहे थे देखिए उसको हम slip ही करेंगे, धागा अपनी तरफ, दो फंदे, अब सॉरी दो नहीं, इस बार हम सिर्फ एक फंदा ही उल्टा बनाएंगे। इस फंदे को हम उल्टा बना लेंगे। अब जो नेक्स्ट फंदा है उसको देखिए यहाँ पर हम धागे को घुमाएंगे और इसको सिलाई से उतार देंगे। फिर यहाँ पर देखिए जो हमने धागे को घुमाया था, यहाँ पर देखिए दो फंदे हैं, इन दोनों को हमने दो का एक बना लेना है। फिर यहाँ पर फिर से हम वैसा ही करेंगे, देखिए ये इस तरह से सिलाई को डालेंगे, धागे को घुमाया और इसको छोड़ देंगे। फिर एक फंदा उल्टा, धागा पीछे और नेक्स्ट फंदे को slip करेंगे। तो ये एक फंदा छोड़कर यहाँ से हम फिर से अपना रिपीट स्टार्ट करेंगे। यही इलेवन फंदे हम पूरी रो में रिपीट करते जाएंगे। लास्ट में हमारे पास देखिए ये चार फंदे हमारे उल्टे पड़ेंगे जो डिजाइन के हैं, और लास्ट के फंदे को हम सीधा बना लेंगे। तो अब आ जाइए रो फोर पर, Wrong side से फोर्थ रो उल्टी तरफ से। तो इसमें फिर से वैसा ही करेंगे। देखिए बाकी फंदे तो हमारे सारे उल्टे पड़ेंगे। तो वन, ये एस स्टिच छोड़कर one two three four five और ये सिक्स, छह फंदे यहाँ पर उल्टे पड़ गए। अब देखिए यहाँ पर जो हमने धागे को घुमाया था उसको हम slip कर देंगे, नेक्स्ट को उल्टा बनाएंगे, फिर एक और फंदा उल्टा बनाएंगे। फिर यहाँ पर देखिए फिर से जो yarn over किया था उसको हम slip करेंगे और इसको उल्टा बना लेंगे। तो पूरी रो देखिए हमने इसी तरह से ही कंप्लीट करनी है। बाकी सारे फंदे हमारे उल्टे ही बनेंगे, सिर्फ जो हमने धागे को घुमाया था उसको हम slip करेंगे। तो इस तरह से देखिए यहाँ पर ये हो गया। वैसे तो यही चार रो हम बनाएंगे, बट यहाँ पर देखिए फिर से जब हम रो वन बनाएंगे यहाँ से तो किस तरह से थोड़ा सा चेंज होगी ये रो। वैसे तो रो वन से लेके रो फोर तक ही कंटिन्यू करेंगे, पर यहाँ पर मैं थोड़ा सा आपको बता देती हूँ। देखिए पहला फंदा सीधा उतारा, रो फाइव, ये चार फंदे हम उल्टे बनाएंगे जो हर बार हमारे उल्टे ही पड़ेंगे।
फोर जो कैपिंग के लिए हमने रखे हैं, धागा पीछे, इसको slip किया, एक फंदा slip कर लेंगे, एक को उल्टा बनाएंगे। अब देखिए पहली रो में हम सिर्फ ये वाला एक ही उल्टा बना रहे थे, इसको उल्टा बना रहे थे, बट अब हमारे पास ये हर बार दो फंदे होंगे क्योंकि हमने यहाँ पर yarn over किया था तो दो दो आपके होते जाएंगे। तो इन दोनों का हमने एक बनाना है, दो का एक बनाया। फिर यहाँ पर देखिए हम इस तरह से सिलाई को डालेंगे और धागे को घुमाएंगे, फिर आगे फिर से दो का एक करेंगे, फिर एक फंदा फिर से उल्टा, धागा पीछे, इसको slip करेंगे। तो इसी तरह से हम पूरी देखिए बनाते जाएंगे। अब इसी रो को हमने रो वन की जगह इसको हमने रिपीट करना है, रो वन से लेके रो फोर तक ही आपको कंटिन्यू करना है। बट यहाँ पर मैंने आपको बता दिया यहाँ पर हमारे दो फंदे होंगे और यहाँ पर भी दो का एक आपको करना है। इसी तरह से आपको पूरा ये बनाते जाना है, बाकी आपका सेम वैसे ही पड़ेगा। तो देखिए मैं आपको दिखाती हूँ कि डिज़ाइन हमारा कुछ किस तरह से दिखेगा। फिर ये जब इसी तरह से हम बनाते जाएंगे रो वन से लेके रो फोर तक हमने यही चार रो हमने बनाते जाना। तो देखिए जैसे जैसे हम इसको बनाते जाएंगे डिज़ाइन हमारा कुछ इस तरह से बनता जाएगा, बहुत ही प्यारा बनता है। आप बना करके ज़रूर देखिएगा इसको। और gents sweater के ऊपर तो बहुत ही प्रीटी लगता है ये वाला डिज़ाइन। तो I hope आपको पसंद आया होगा। मैंने बता दिया आपको रो वन की जगह आपको रो फाइव की तरह बनानी है, तो यही चार रो आपको बनाते जाना है और इस तरह से ब्यूटीफुल डिज़ाइन आपको क्रिएट करते जाना है। सो thanks for watching, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Design कैसा लगा प्लीज़ कमेंट करके जरूर बताइए।